Hello friends, welcome. और ये जो वीडियो है ये मेरे यूजुअल वीडियो से थोड़ा डिफरेंट है। इस वीडियो में मैं आप, आपको अपनी जो मोस्ट फेवरेट मूवीज़ हैं वो शेयर करूंगा और इसमें Top Ten Movies हैं। अगर आपको हॉलीवुड मूवीज़ में ज़रा सा भी इंटरेस्ट है तो I am sure आपने ये सारी फिल्में देखी होंगी because ये बहुत फेमस मूवीज़ हैं। लेकिन अगर आपने नहीं देखी हैं तो आपके लिए ये रिकमेंडेशंस हो सकती हैं, आप इन्हें देख सकते हो। बहुत अमेजिंग मूवीज़ है, बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी मूवीज़। ये फिल्में I, I watch these movies over and over and over again many times and I still when I watch these movies I don't get bored. तो बहुत अमेजिंग मूवीज़ हैं, Top Ten Movies हैं। ऑफकोर्स मेरी चॉइस आपकी चॉइस से बिल्कुल डिफरेंट हो सकती है एंड मैं चाहूँगा कि कमेंट बॉक्स में आप अपनी भी चॉइस लिखना, कुछ रिकमेंडेशंस लिखना जो आपको वाकई पसंद है। सो, सबसे पहले नंबर 10 और ये है the Matrix. Amazing movie, I think 1999 या 2000 के आसपास में आई थी। मैं टॉप टेन नंबर 10 के जो स्पॉट के लिए मैं कंफ्यूज था between Fight Club and the Matrix, but उसमें से मैंने the matrix को चूज़ किया। फाइट क्लब फिर कभी किसी और दिन डिस्कस करूँगा, बट वो भी अमेजिंग मूवी है। But at number 10 the Matrix. Number 9 12 Angry Man. मैं आपको कोई मूवी का ऐसा स्पॉइलर वगैरह नहीं बताऊंगा कि इस मूवी में ऐसा और ये सब, वो आप खुद देखना। But this is an awesome movie 12 Angry Man. इन जितनी भी मैंने मूवीज़ ली हैं उसमें से ये सबसे ज़्यादा ओल्ड मूवी है। I think 54 के आसपास में या 57 में रिलीज़ हुई थी। बट अगर आप देखो तो बहुत थ्रिलिंग मूवी है, बहुत फ्रेश लगती है, कोर्ट रूम ड्रामा टाइप का लगता है। But this is an awesome movie. इसमें एक पर्सन है जिस पे ट्रायल चलता है, मर्डर ट्रायल, और कुछ फिर जूरी डिसाइड करती हैं कि उनमें क्यों गिल्टी है या not guilty है। और आप मूवी को खुद देखना, आप you will enjoy this movie. Number 8 we have Die Hard. 1988 में आई थी ब्रूस विलिस की मूवी, डाई हार्ड फ्रेंचाइजी की फर्स्ट मूवी और सबसे बेस्ट मूवी, और ये the best action movie consider की जाती है। It's an awesome movie Bruce Willis की। So do watch this movie. Then we have Raging Bull, Robert De Niro, Martin Scorsese का कॉम्बिनेशन, सारी मूवीज़ उनकी ऑसम होती हैं। और ये मूवी 1980 में रिलीज़ हुई थी। अमेजिंग मूवी रेजिंग बुल, बिल्कुल टाइमलेस क्लासिक मूवी। इसको कभी भी किसी भी टाइम, ये ऐसी मूवी है कि अगर कोई 100 साल बाद भी देखेगा तो भी पूरी फ्रेश और अमेजिंग लगेगी। Now we have the Sixth Sense. So ये जो मूवी है ये एक सस्पेंस थ्रिलर है and kind of horror element भी है इसमें। बट जब इसका सस्पेंस खुलता है तो I was so shocked to see that कि यार मैंने नोटिस क्यों नहीं किया ये सारी चीज़ें पहले, और मैंने दोबारा ये मूवी देखी फिर वापस वो सी सारी चीज़ें। तो I am sure आप ये मूवी देखेंगे तो आप दोबारा देखोगे फिर ये मूवी को। So do watch this movie, this is an awesome movie.
At number five we have Psycho. ये नाइनटीन सिक्सटी की मूवी, अल्फ्रेड हिचकॉक की तो सारी मूवीज़ ही ऑसम है, उसमें से ये सबसे बेस्ट मूवी लगती है। ये movie it is considered horror movie, लेकिन इतना हॉरर एलिमेंट इसमें है नहीं, बट जो इसमें बातचीत होती है that is so thrilling. जो दो लोगों के बीच में बातचीत है, खुद ये जो इसमें मेन विलेन जो है एंथनी पर्किंस I think इसका नाम, सो, किस तरह से इसका बात करने का तरीका, अमेजिंग मूवी। इस मूवी को I think मैंने टेन ट्वेंटी टाइम्स देखा होगा and still I can watch this movie again. Now at number four the Dark Knight, and only and only because of this Joker ये मूवी, क्या डायलॉग्स हैं इसमें, क्या अमेजिंग, you know जब कोई नेगेटिव कैरेक्टर या विलन कुछ बातें कहता है और वो सेंस बनता है, बनाता है, एक thrilling element, awesome, it is just amazing. तो नंबर फोर पे we have the Dark Knight, मेरी number four favourite movie. Actually super hero movies में बहुत सारी ऑसम मूवीज़ हैं, जैसे एवेंजर्स का जो लास्ट है Avengers end game, amazing movie, लेकिन मैंने एक ही सुपर हीरो मूवी को इस उसमें लिया है। ऑलराइट, तो मैंने द डार्क नाइट को इसमें सेलेक्ट किया। नंबर थ्री शिंडलर्स लिस्ट। ये जो ज्यूस पे नाजी पार्ट, नाजी जो आर्मी थी उन्होंने जो अत्याचार किए हिटलर ने, उस पे बेस्ड ये मूवी है। एंड क्या ऑसम मूवी बनाई ही ये। जो ये मूवी सेम ईयर रिलीज़ हुई थी जिस साल जुरासिक पार्क रिलीज़ हुई थी 1993, लेकिन इस मूवी के लिए इसके डायरेक्टर स्टीवन स्पीलबर्ग को एकेडमी अवार्ड मिला था बेस्ट डायरेक्टर का, फर्स्ट टाइम बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला इस मूवी के लिए स्टीवन स्पीलबर्ग को। एंड ये मूवी भी अगेन बहुत लंबी फिल्म है और आई I mean mean, कुछ इसमें ऐसे सीन्स हैं जो फैमिली के साथ अगर ना देखो तो बेस्ट है, लेकिन वैसे ये film it is an awesome movie, super movie. So अगर आपने नहीं देखी तो आप ज़रूर देखना इस मूवी को, आपको एक्चुअल में पता चलेगा कि वाकई कितना ज़्यादा अत्याचार होता था। ब्लैक एंड वाइट में शॉर्ट कर रखी मूवी एंड एक डॉक्यूमेंट्री का लुक देने के लिए उन्होंने ऐसा किया था। Amazing movie, amazing work by Steven Spielberg. And कमाल की बात यह है कि इस मूवी को कई सारे डायरेक्टर्स के पास वो लेके गया था स्टीवन स्पीलबर्ग, लेकिन बाद में उसको खुद ही डायरेक्ट करना पड़ा जब बाकी डायरेक्टर्स ने बोला कि ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, शायद हम नहीं कर पाएंगे इस तरह से, तो बाद में खुद उन्होंने अपने आप ही इसको शूट किया। And amazing, you know, he directed himself and the movie turned out to be amazing.
And number two we है पल्प फिक्शन। ये जो मूवी है आपको लगेगा कि सर ये मूवी टॉप टेन का स्पॉट डिजर्व करती है क्या, but it is my one of the most favourite movies. ये मूवी अगेन, इसमें जो डायलॉग्स हैं, wow, again and again and again उन डायलॉग्स को देखने के लिए ही आप ये मूवी देख सकते हैं। एंड it is amazing. ये जो इसमें मूवी चलती है ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में नहीं है, और यही क्वेंटिन टैरेंटिनो की स्पेशलिटी है। बहुत सारी फिल्मों में वो इस तरह से करते हैं कि फिल्म क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में नहीं होती है। So but still this movie is so amazing to watch. और जो वही एलिमेंट इसका है कि it is not in chronological order, यही इस मूवी को सुपर्ब बनाता है। किस तरह से मूवी शुरू होती है, किस तरह से एंड होती है, it is just amazing. I mean I wish कि अगर कभी मैं कोई डायरेक्टर बनूं या you know सपने में, तो मैं इस तरह की मूवी कभी डायरेक्ट कर पाऊँ, Pulp Fiction. And at number one of course the Godfather. 1972 में ये क्लासिक गैंगस्टर मूवी आई थी। एंड uh, इसके बारे में तो क्या कहना है, this is just amazing movie. Again it's a very long movie, I think more than three hours long movie, but Marlon Brando the Godfather की क्या ऑसम उन्होंने ये एक्टिंग की है एक इटालियन माफिया की। Well so this was my list of top ten movies. और अगर आपकी भी कोई कुछ मूवीज़ हैं फेवरेट जो इसमें नहीं है, और मैं भी इसकी दूसरी लिस्ट में बनाऊंगा मेरी नेक्स्ट टॉप टेन, बट मेरी जो फर्स्ट टॉप टेन है, यानी जो मैं कहूँ मेरे Top Ten Favourite Movies, वो यही लिस्ट है। आप भी कमेंट बॉक्स में लिखना कि आपको कौन सी मूवीज़ पसंद है।